हेलो एवरीवन, आज के ब्यूटी रेसिपी में मैं आप लोगों के लिए एक मैजिकल हेयर ऑयल लेके आई हूँ। इस हेयर ऑयल के यूज़ से आपके बालों के रिलेटेड सारे प्रॉब्लम जैसे बालों में डेंड्रफ हो जाना या बाल पतले हो जाना, बालों का खूब ज़्यादा झड़ना या आपके स्कैल्प पे इचीनेस, ड्राइनेस, ये सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। इस मैजिकल हेयर ऑयल को बनाने के लिए हमारा जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है वो है methi. methi के दाने में हमें हाई प्रोटीन और निकोटिन एसिड पाई जाती है, जिसके चलते हमारे बालों का डेंड्रफ या हेयर फॉल या बहुत सारे इश्यूज होते हैं जो बालों से जुड़े होते हैं, इसके अगेंस्ट फाइट करती है। methi के साथ साथ हम यहाँ पे और एक इंग्रेडिएंट को ऐड करेंगे जो है लौंग। लौंग एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हमारे बालों के लिए काफ़ी हेल्पफुल है अगर हम रेगुलर बेसिस में इसे यूज़ करें। लौंग के रेगुलर यूज़ से हमारे बालों के डेंड्रफ, इचीनेस, क्योंकि लौंग में एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है और लौंग के यूज़ से हमारे बालों में शाइन भी आती है और हमारे बालों को ताकत यानी स्ट्रेंथ मिलती है। हम इस मैजिकल हेयर ऑयल को बनाने के लिए यहाँ पे दो पावरफुल इंग्रेडिएंट को ऐड कर लिया है। मैंने यहाँ पे करीब आठ से दस लौंग को ऐड किया है। अभी हम इन दोनों इंग्रेडिएंट को दरदरा कूट लेंगे। आप इसे मिक्सचर ग्राइंडर में डाल के पाउडर नहीं बनाना है, आपको इसी तरह से इसे कूट लेना है। ये जो ऑयल है ये बहुत ही इजीली और बहुत ही कम चीज़ों में बनती है, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट है ये बहुत ही पावरफुल है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे इसे दरदरा पीस लिया है, ज़्यादा नहीं कूटना है, सिर्फ दरदरा। आप इसे बिना पीसे भी डाल सकते हैं, लेकिन ये ऑयल बनने में तब थोड़ा टाइम लगेगा, तो इससे अच्छा आप इसे दरदरा कूट लें। ऐसा तो आपको पता ही होगा कि methi के जो दाने हैं ये हमारे बालों में कई और तरीके से भी लगाए जाते हैं। जैसे आप इसे रात को भिगो के सुबह में अगर इसका पेस्ट बना के अपने बालों में हेयर मास्क की तरह अप्लाई करें तो भी आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। methi के दाने में आयरन और प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाई जाती है, जो कि हमारे बालों की ग्रोथ के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। इसी के साथ इसमें विटामिन ए, के, सी और कई सारे मिनरल्स भी पाई जाती है। ये जो ऑयल है इसके आप दो से चार यूजेस के बारे में ही आपको अपने बालों में फ़र्क दिखने लगेगी और ये आपके बालों को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और बहुत हेल्दी बना देगी। तो इस ऑयल को स्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पे एक कांच का बोतल ले लिया है। आप हो सके तो कांच का ही बोतल ले, और प्लास्टिक बोतल में भी काम चल जाएगा, लेकिन कांच का ले तो बेहतर होगा।
इस ऑयल को हम दो ऑयलों से बना सकते हैं। एक जो है ये वर्जिन कोकोनट ऑयल और दूसरा 100% प्योर मस्टर्ड ऑयल। मेरे पास दोनों ऑयल अवेलेबल है, लेकिन ज़्यादा मैक्सिमम लोगों के पास जो वर्जिन कोकोनट ऑयल है वो अवेलेबल नहीं होता है, तो इसीलिए मैं इसे मस्टर्ड ऑयल से ही बनाऊंगी। ये जो वर्जिन कोकोनट ऑयल होते हैं ये इस तरह के फॉर्म में ही रहते हैं, ये ठंडे में भी जम नहीं जाते हैं, तो इसीलिए इस ऑयल से बनाना ज़्यादा बेहतर होता है, बल्कि जो मार्केट में पाई जाती है नॉर्मल कोकोनट ऑयल है इससे। मैं इसे मस्टर्ड ऑयल से बनाऊंगी। आप देख सकते हैं इसका जो इंग्रेडिएंट है ये 100% प्योर मस्टर्ड ऑयल का है। आप इसी तरह के ऑयल ही लेना है। मैंने यहाँ पे इंजन ऑयल का यूज़ किया है। आप चाहे तो इंजन, पतंजलि या जो भी आपको पसंद हो आप उसी का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे ऑयल को ऐड कर दिया है। अब अपने हिसाब से ऑयल को कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, इसमें कोई परफेक्ट मेजरमेंट नहीं है। तो ऐसे तो देखने जाने में ये ऑयल रेडी हो चुका है, लेकिन ये ऑयल अभी तक पूरी तरह से रेडी नहीं हुआ है। इसे पूरी तरह से रेडी होने में कम से कम 10 से 15 दिन लगेंगे। तो आप देख ही सकते हैं 10 से 15 दिन बाद हमारे ऑयल कुछ इस तरह से दिख रहे हैं। तो अभी जो ये ऑयल है ये पूरी तरह से यूज़ के लिए रेडी है। तो thank you video को पूरा देखने।